हेलो my YouTube family, आप लोग का फिर से स्वागत है न्यू ब्लॉग में। तो आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ, एक एक इंस्टेंट पकौड़ी जो कि कोई रेस्ट गेस्ट वेस्ट आ जाए तो बड़ी आसानी से बना करके उन्हें खिला सकते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पे ली हूँ दो ठो भुट्टा जो काफ़ी ज़्यादा पक गया है। तो इसको क्या करेंगे कि उबाल लेंगे तो ये हो जाएगा सॉफ्ट और इसी का बनाएंगे पकौड़ी। साथ में आपको बहुत ही जल्दी में बनाना है तो कुछ भी नहीं है घर में तो चावल तो रहता ही है। चावल फूलने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख दीजिए और उसी चावल से पकौड़ी बन कर के ready हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे कुछ सामग्री निकालनी हूँ जिसे इंस्टेंट पकौड़ी में डालने के लिए यूज किया जाएगा। यहाँ पे चावल देखिए फूलने के लिए मैं रख दी थी लगभग 10 से 15 मिनट पहले और ये फूल चुका है। और इस चावल को अब डाल देंगे मिक्सी के जार में। ये अरवा चावल है दोस्तों, उसना चावल टाइम लगता है फूलने में। अरवा चावल बड़े आसानी से 10 से 15 मिनट में फूल जाता है। उसके साथ ही जार में मैं डाल दी हूँ 4 से 5 मिर्ची, 8 से 10 लहसुन की कलियाँ। और इसको इंस्टेंट बनाना है तो काटना है नहीं छीलना है, बड़े जल्दी ही बना लेना है। तो इसी तरीके से इन सभी चीज़ों को पीस लेंगे और अच्छे से जब इसका पेस्ट बन जाएगा तो इस पेस्ट में कुछ और चीज़ें हैं जिन्हें ऐड करेंगे। इस पेस्ट को बनाते टाइम आपको ध्यान देना है कि ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये पेस्ट पतला हो जाएगा। और इसके बाद इसमें कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कश्मीरी मिर्च, उसके बाद यहाँ पे डाली हूँ धनिया पाउडर, उसके बाद मैं डालूँगी जीरा पाउडर, गोलकी पाउडर। ये ये चीज़ डाल करके आप इसको पेस्ट को ready कर लेंगे। इसमें आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, ऊपर से आप चाहे तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, आपका ऑप्शनल है, इतना चीज़ डालने से भी काम चल जाएगा। और फिर इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक और फिर इसका कलर थोड़ा सा आने के लिए डालेंगे हल्दी। तो सभी चीज़ों को डालने के बाद यहाँ पे मैं एक लिक्विड बना ली हूँ पेस्ट। और अब ये जो भुट्टा उबल चुका है इसको इस तरीके से छील लेंगे। यहाँ पे मैं भुट्टा को उबाली हूँ। आप चाहे तो अगर खींचा भुट्टा है, ताज़ा ताज़ा है तो उसको नहीं भी उबाल सकते हैं और ऐसे ही डायरेक्ट इसको बना सकते हैं इस तरीके से कट छील करके। अब इन सारे भुट्टे के जो दाने थे उनको मैं डाल दी हूँ तो इस पेस्ट में। और पेस्ट थोड़ा ज़्यादा पतला हो गया था, जैसा कि मैं आपको बताई कि पेस्ट तैयार करते टाइम आपको पानी ज़्यादा नहीं डालना है। अगर ज़्यादा डल जाए तो उसमें डाल देना है थोड़ा सा आटा या फिर मैदा। इस तरीके से आपका घोल तैयार हो जाएगा। फिर कढ़ाई गरम किए, उसमें डाले तेल सरसों का। आप रिफाइन में फ्राई करते हैं, घी में फ्राई करते हैं, कुछ में भी। यहाँ पे मैं सरसों का तेल ली हूँ। नमकीन चीज़ फ्राई करने के लिए ज़्यादातर सरसों का तेल ही यूज कर किया जाता है, अच्छा लगता है उसका टेस्ट। तो इस तरीके से चम्मच से उठा करके इसमें डाल देंगे और ये बहुत ज़्यादा टाइट डो इसका डो तैयार नहीं करना है, बस ऐसे ही लिक्विड ही रहेगा। और इस तरीके से पतला पतला आपका पापड़ी जैसा ये पकौड़ी तैयार हो जाएगा। तो ये पकौड़ी आप एक बार बना करके ज़रूर देखिएगा, काफ़ी टेस्टी लगता है और हेल्दी तो होता ही है। तो बारिश में पकौड़ी ना खाएं तो मज़ा ही नहीं आएगा। तो आ जाइए आप लोग भी मक्के का और चावल के आटे का पकौड़ी खाने, बहुत ही टेस्टी बना था दोस्तों। और इसके साथ कोई भी चटनी चलेगा, जैसे धनिया पत्ता का चटनी, बादाम का चटनी, टमाटो सॉस, कुछ भी। देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। video pasand आया होगा तो लास्ट में मैं आपको बोल रही हूँ, प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से ऐसे ही किसी और नेक्स्ट video के साथ। Thank you friends, thanks for watching, take care, bye bye.